हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में class 11th का जो हिस्ट्री का आप लोग एग्जाम होने वाले नहीं है इतिहास का, उसका हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं क्या क्वेश्चन है और इसमें से कुछ क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएंगे, तो हर एक क्वेश्चन को देख लीजिए और समझ लीजिए ताकि एग्जाम में आप लोग अच्छे से लिख सको। पहला सवाल है दोस्तों कि वास्को डिगामा कालीकट कब पहुंचा? तो बहुत ही आसान सा सवाल है, याद रखिएगा सब ईयर को कि चौदह सौ अंठानबे, ठीक है, 1498 में जो वास्को डिगामा साहब थे वो कालीकट पहुंचे थे। फ्लाइंग शटल का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों जॉन के, ठीक है, सिर्फ इतना लिखना, जॉन के ने क्या, जॉन के ने फ्लाइंग शटल का आविष्कार किया था। ओके, अगला सवाल है कताई मशीन का आविष्कार किसने किया था? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, ये आप लोग याद कर लीजिएगा, जेम्स हरग्रीव्स। जी हाँ, जेम्स हरग्रीव्स ने यहाँ पर कताई मशीन का आविष्कार किया था। और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो 1921 ईस्वी में, 1921 ईस्वी में दोस्तों चीनी पार्टी की स्थापना हुई थी। अगला सवाल देखिएगा आप क्या है कि ब्रिटेन में स्त्रियों के भिन्न भिन्न वर्गों के जीवन पर औद्योगिक क्रांति का क्या क्या प्रभाव पड़ा। ठीक है, ब्रिटेन में स्त्रियों के भिन्न भिन्न वर्गों के जीवन पर औद्योगिक क्रांति जो उद्योग लगने लगा उसका क्या क्या प्रभाव पड़ा। तो देखो, ब्रिटेन में औद्योगिकरण के कारण स्त्रियों को कारखानों में ज़्यादा देर तक काम करने के फलस्वरूप उसका बुरा प्रभाव उसके स्वास्थ्य पर पड़ा। सबसे पहले जब औद्योगिकरण हुआ तो ज़्यादा उद्योग लग गए, ठीक है, जिसके कारण महिलाओं को ज़्यादा काम करने लगा और ज़्यादा देर तक काम करने के कारण उनका शरीर खराब होने लगा, तबीयत खराब होने लगा, उनके स्वास्थ्य पर क्या असर पड़ने लगा और स्त्रियों का गृहस्थ जीवन बर्बादी की कगार पर आ गया। अब सोचो उसका गृहस्थ जीवन, घर में बहुत कोई होंगे, अब उसको अगर बीमार हो जाएगा तो फिर गृहस्थ जीवन तो बर्बादी हो जाएगा ना। तो ये चीज़ है कि स्त्रियों का गृहस्थ जीवन बर्बादी के कगार पर आ गया। वही दूसरी तरफ औद्योगिकरण के कारण संपन्न व उच्च वर्ग की स्त्रियों का जीवन और भी आनंदमय हो गया। और जबकि वही दूसरी और जो औद्योगिकरण लगा तो इसमें संपन्न जो जीवन था, ठीक है, जो अच्छे अच्छे पदों पर कार्य करते थे या फिर जो कंपनियां चलाते थे, उच्च वर्ग के जो लोग थे, उच्च वर्ग की जो स्त्रियां थी, उनका जीवन और भी आनंदमय हो गया, सुधर गया, आराम से बैठ बैठ कर खाने लगे और गरीब मजदूर उसमें काम करते थे, उनका गृहस्थ जीवन उसमें चौपट हो जाता था, स्वास्थ्य पर भी असर पड़ता था। पुनर्जागरण से आप क्या समझते हैं? तो देखो, पुनर्जागरण यानी कि पुनः जागना, यानी कि फिर से जागना। जी हाँ, पुनर्जागरण एक फ्रेंच भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है फिर से जागना। पुनर्जागरण यानी कि पुनः जागना, यानी कि फिर से जागना, समझ गए? चौदहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के बीच यूरोप में जो सांस्कृतिक और धार्मिक प्रगति, आंदोलन तथा युद्ध हुआ, उन्हें ही पुनर्जागरण कहा जाता है। बोला क्या कि चौदहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में के बीच यूरोप में जो सांस्कृतिक और धार्मिक प्रगति, आंदोलन तथा युद्ध हुआ, उन्हें ही पुनर्जागरण कहा जाता है। समझ रहे हो कि चौदहवीं सत्रहवीं शताब्दी के बीच यूरोप में जो धार्मिक प्रगति पर आंदोलन तथा युद्ध जो हुआ, उन्हें उन्होंने वहाँ पर उसे क्या कहता है, पुनर्जागरण कहा जाता है। अगला सवाल है, ब्रिटेन के औद्योगिकरण, ब्रिटेन के औद्योगिकरण के स्वरूप पर कच्चे माल की आपूर्ति का क्या प्रभाव पड़ा? ब्रिटेन की औद्योगिकरण के स्वरूप पर मतलब कच्चे माल का क्या प्रभाव पड़ा औद्योगिकरण के क्षेत्र में? तो देखो, किसी भी उद्योग के लिए सबसे जरूरी चीज क्या होता है? कच्चा माल, यानी लोहा बना रहा है तो लोहे के लिए जो चीज चाहिए होता है, ठीक है, रॉ मटेरियल, कच्चा माल, वो तो जरूरी होता है ना, वरना फिर लोहा तैयार कैसे होगा।
तो उसी प्रकार है किसी भी उद्योग का आधार कच्चा माल होता है। यदि कारखाने को कच्चे माल की आपूर्ति समय पर होती रहे तो उत्पादन नियमित गति से होता रहता है। अगर कारखाना को कच्चा माल नियमित अंतराल में मिलता रहे तो क्या, तो उत्पादन नियमित गति से होता रहता है। इसके विपरीत यदि कच्चे माल की आपूर्ति कम या बंद हो जाती है तो उद्योग का उत्पादन कम हो जाता है। वहीं अगर कच्चे माल का उत्पादन नहीं होगा तो फिर कहाँ से उद्योग काम करेगा, वहाँ पर जो माल तैयार रहना हो तो कहाँ से होगा, क्योंकि कोई भी माल का तैयार क्या होता है, लोहा जो बन रहा है कच्चे माल से बन रहा है। अब कच्चा माल ही नहीं रहेगा तो कहाँ से लोहा बनेगा। उसी प्रकार कच्चा माल की आपूर्ति कम होने पर या बंद होने जाने पर उत्पादन क्या हो जाता है, उद्योग का कम हो जाता है और इसकी आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है। यदि एक ही क्षेत्र में कच्चे माल की आपूर्ति हो तो उद्योग का विकास तेजी से होता है। यदि एक ही क्षेत्र में कच्चे माल की आपूर्ति हो तो उद्योग का विकास तेजी से होता है। यह ब्रिटेन का सौभाग्य था कि वहाँ एक द्रोणी क्षेत्र था तथा, तथा एक ही पट्टी में उत्तम कोटि का कोयला और उच्च स्तर पर लोहा साथ साथ उपलब्ध था। मतलब देखिए, अब जैसे लोहा कोई बना रहा है तो उसके लिए उसको गलाने के लिए कोयला चाहिए, आग चाहिए ना। अब एक ही जगह पर मान लो यहाँ एक आ, आ, लोहा का फैक्ट्री है, बगल में कोयला मिल रहा है उसको, तो उसको ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन खर्च नहीं लगेगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत कम लगेगा। उसी प्रकार बोल रहा है कि यदि एक ही क्षेत्र में कच्चे माल की आपूर्ति हो जहां उद्योग है तो उद्योग का विकास क्या होता है, तेजी से होता है, खर्चा कम हो जाता है, जल्दी उसको कच्चा को माल मिल, कोयला मिल जाता है। यह ब्रिटेन का सौभाग्य था। ब्रिटेन का दोस्तों यह सौभाग्य था कि वहाँ एक द्रोणी क्षेत्र था, एक ही पट्टी में उत्तम कोटे कोटि का कोयला और उच्च स्तर पर लोहा के साथ साथ उपलब्ध, लोहा साथ साथ उपलब्ध था। मतलब वहीं आमने सामने लोहा भी उपलब्ध था और उच्च कोटि का कोयला भी उपलब्ध था। ठीक है, नेक्स्ट है कॉपरनिकस क्रांति क्या थी। तो देखो कॉपरनिकस क्रांति, कॉपरनिकस के निम्नलिखित सिद्धांत थे। कॉपरनिकस क्रांति मतलब वही कह सकते हो कॉपरनिकस का सिद्धांत क्या क्या था। देखो ईसाई ऐसा मानते थे कि पृथ्वी पापों से भरी हुई है और पापों अधिकता के कारण ही वह स्थिर है। ईसाई लोग क्या मानते हैं कि पृथ्वी पापों से पूरा भरा हुआ है, ठीक है, और पापों से भरा हुआ है इसीलिए दोस्तों पापों की अधिकता हो गई है और इसीलिए पृथ्वी क्या है, स्थिर है। ठीक है, वह स्थिर है कौन, पृथ्वी। अगला पॉइंट देखिए, पृथ्वी ब्रह्मांड के बीच में स्थिर है और इसके चारों ओर खगोलीय ग्रह घूमते हैं। बोला क्या कि पृथ्वी ब्रह्मांड के बीचों बीच स्थिर है और इसके चारों ओर खगोलीय ग्रह घूम रहे हैं, लेकिन कॉपरनिकस ने घोषणा कर दी कि पृथ्वी समेत सा, सारे ग्रह सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। बोला कि क्या पृथ्वी बीच में नहीं है, सूर्य बीच में है और बाकी सारे ग्रह उसकी परिक्रमा करते हैं। कॉपरनिकस एक निष्ठावान ईसाई थे, वह इस बात से डरे हुए थे कि उनकी इस नई खोज से परंपरावादी ईसाई धर्मी अधिकारी उसका विरोध करेंगे और वह इस बात से उसको डर लग रहा था कि कहीं वो जो इस नियम बोल रही है, ठीक है, इस बात से बाकी जो लोग हैं वो नाराज ना हो जाए, ईसाई धर्म अधिकार के अधिकारी उसका विरोध न करने लगे, समझ रहे हो। तो ये था कॉपरनिकस का सिद्धांत। तो ये था दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आप लोग एग्जाम के लिए, और एक एक क्वेश्चंस को देख लो, समझ लो, एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए, so love you all, thank you all of you. अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तो, तो जय हिंद, वंदे मातरम।